एक वार, भगवान अपने बच्चों को ले करके बगीचे में गए खेलने के लिए बच्चों को खेलाने के लिए बगीचे में गए भगवान ने बच्चों से कहा कि तुम लोग खेलो में यहाँ पर बेटा बच्चे खेलने लगे खेलते खेलते बच्चों को प्यास लगी पास में कुवा था वहाँ गए पानी पिने के लिए लेकिन वहाँ पर जल तो नहीं मिला एक गिरगिट पड़ा था बच्चे दोड़ के आये और कहा कि पिताजी वहाँ पानी तो नहीं लेकिन गिरगिट है चली ने आप देख लो भगवान गए पास में कुए में देखने के लिए एक बिसाल गिरगिट था तो भगवान ने भगवान का स्परस जैसे हुआ वो एक दिव्य मनुस्यक रूप में प्रकट हो जाता तो भगवान ने पूछा आप कौन हैं तब वो बिक्ति कह रहे हैं आप मुझे नहीं जानते मैं बहुत फेमस था भगवान बोले अच्छा ये तो बताईए आप कौन हैं मैं आपको सच में नहीं जानता तब वो वो कह रहे हैं द्रिगो नाम नरंद्रोहम मिख्ष्वाकू तनयाह प्रभु दानी स्वाख्यायमानेसु यदिते कर्डमस प्रिसम आपने सुना होगा मैं राजा नरिग और दान करके मैं बड़ा फेमस हो गया दानेस वाख्यायमानेसु मैंने ख्याती प्राप्त किया दान करने अगवान बोले अच्छा तो आपने क्या दान किया और कितना दान किया ये भी बता दीजिए यावत्यों पर सथा राश्चा तावतीर ददाम स्मगा जिस प्रकार धूल के कड को ने गिन सकते जिस प्रकार बरशाथ के बूद को ने गिन सकते जिस प्रकार आस्मान के तारा को ने गिन सकते उसी प्रकार मैंने गौदान किया भगवान बले अच्छा अगर आप में सच में इतना गौधान किया तो आज गिरगिट कैसे हो गवे राजा के रहे वही बात में आपको बताना चाह रहा भगवान बले बताईए भगवान ने जैसे पूछा आप गिरगिट कैसे बने तब राजा कह रहे हैं प्रभू में स्तदैव गौदान करता था और मेरी गौवसाला में बहुत सारी गाए थी और एक ब्रहमण आये उनको मैंने एक गाए दान में दे दिया और थोड़ी देर बाद वो दिया गया गाए बापस गौवसाला में आ गई पूरे गाए में मिल गई मुझे पता नहीं चला थोड़ी देर बाद एक और ब्रहमण आये मैंने वही गाए गलती से दुसरे ब्रहमण को भी दान कर दे एक गाए जो है दो ब्रहमण को हमसे दान हो गया अब थोड़ी देर बाद दोनों ब्रहमण आये एक ब्रामण ने कहा राजन आपने गाए मुझे दिया था दिया तो था मना भी नहीं कर सकता सिर हिलाया हाजी दिया था दूसरे ब्रामण आए उन्होंने कहा राजन ये गाए आपने मुझे दिया था मैंने सिर हिलाया मना नहीं कर पाए क्योंकि दोनों को दिया था अब ये पता नहीं चला कि एक गाय में ने दोनों ब्रामण को दान कड़ कर दे अब दोनों ही ब्रामण अत्यन तरुस्ट हो गए दोनों ने इसराफ दिया तुम एक निर्णे नहीं ले पारे गिरगिट के समान सिर हिला रहे इसलिए गिरगिट ही बन जाओ दोनों ने स्राप दिया इसी कारण से मैं गिरगिट बना आज प्रभु आपके दर्शन करके मैं मुप्त हो गया अब मैं आपके धाम में चला जाता हूँ भगवत धाम प्रभू को प्रणाम करके राजा नरिग चले गए भगवान ने अपने बच्चों से कहा अभी अभी यहाँ जो हो रहा था तुमने देखा बच्चे वले जी पिता जी हमने सब देखे इसे कुछ ग्यान तुमें प्राप्त हुआ तब भगवान के बच्चे कहते हैं कि कभी भी दूसरो का धन हरने करना चाहिए तब भगवान ने बच्चों को पदेश दिया देखो बच्चों श्वदत्ताम परदत्ताम ब्रह्म बृतिम हरेचय सस्टी वर्षा सहस्राडी कभी भी स्वदत्ताम परदत्ताम वा खुद का दिया हुआ हो या फिर दूसरो का दिया हुआ ब्रामण का धन अगर आपने हरन किया तो आप कभी सुखी नहीं रहो ब्रामण का धन जो बेक्ती हरन करता है न ब्रामण चाहे कैसे भी कमाए अपने पुझापाट कर्मादी से ब्रामण जैसे धन आरजन करे वो धन अगर आपने हरण किया तो साफ साफ भागवत जी में लिखा है सस्टी बरस सहस्राडी यानि साथ हजार बरस तक बिस्ठा या मजायते अक्रिमी मल में किडा वन के रहना पड़ता है इसलिए कभी भी जीवन में गलती से भी ये गलती नहीं करना जाए प्यार से बोलो